So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड की, साथ ही एक dividend स्टॉक को भी हम देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर देना। और साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स आपको मिलने वाली है, जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं continue. Indian Oil Corporation Limited की अगर बात करें तो एक सौ तीन रुपये पचपन पैसे के लेवल पे स्टॉक हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। लास्ट ट्रेडिंग सीजन काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस हमें स्टॉक में देखने को मिले। स्टॉक में अगर देखें तो यहाँ पर मॉर्निंग में अच्छी बढ़त थी, उसके बाद स्टॉक में गिरावट रही, बट उसके बाद सडन स्टॉक ने एक रिकवरी बताई और एट the end पच्चीस पैसे की गिरावट इसने बता दी। तो कल के लिए हमने, हमें क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए Indian Oil Corporation लिमिटेड में, तो उसे हम अब देखेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल हम आगे हैं IOC के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स आपको क्लियर कर देता हूँ पहले पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आप यहाँ पर देख सकते हो स्टॉक में हमने दो इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइंस यहाँ पर बनाई हुई है। और पहले हम अप्स, अपसाइड की अगर बात कर लें तो एक तो मैं इस रेंज के बारे में आपको, अ, बाद में बताऊंगा। तो ये रेंज भी हमारे लिए काफ़ी हद तक आईएमपी है, तो ये आईएमपी रेंज है, इसका आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद ये ऊपर हमने एक ट्रेड लाइन बना, बनाई है जो रेजिस्टेंस का काम कर रही है। अ, यहाँ से और यहाँ से ऑलरेडी टू टाइम से रिजेक्शन ले चुका है और नीचे सपोर्ट है, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश IOC की ओर से की जा रही है। ठीक है, तो ऊपर से जो रेंज है उस रेंज से तो इसे बिल्कुल एक स्ट्रॉन्ग, अ, रिजेक्शन मिल रहा है, इस पॉइंट का ध्यान रखो। बट कल के दिन यहाँ पर, कल के दिन आप तब तक इसमें नेगेटिव मत होना जब तक ये इस सपोर्ट को डाउन साइड की ओर ब्रेक ना करे। आ, डाउन साइड की ओर जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक आप पॉजिटिव रहो, क्योंकि यहाँ से एक रिवर्सल कभी भी आ सकता है, एक बड़ा रिवर्सल हमें देखने को मिल सकता है। और रिवर्सल अगर आता है तो जो शेयर है वो एक सौ पाँच रुपये तक जाने की पूरी कोशिश करेगा। इस ट्रेड लाइन के, अ, बेस पे अगर देखें तो एक सौ पाँच रुपये का लेवल ईजी अचीव ये करा सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर आपको फोकस यहाँ पर करना है। ठीक है, तो डाउन साइड की ओर अगर इसने ब्रेक किया तो यहाँ से एक फॉल क्रिएट हो सकता है। ऑलरेडी ऊपर से इस ट्रेड लाइन का, इस रेंज का यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है, यहाँ से स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन ले रहा है और यहाँ से भी ये रिजेक्शन ले रहा है। तो ये दो पॉइंट है जो इसे नेगेटिव बनाते हैं। और साथ ही ये जो थर्ड पॉइंट है, अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ से एक फॉल कंप्लीट, कंप्लीटली हमें देखने को यहाँ पर मिल सकता है। तो ऊपर की रेंज हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है वो हम देख लेते हैं।
वन आवर के टाइम फ्रेम पर मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पर स्टॉक में हम ज़्यादा बेरिश क्यों हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक में पहले भी इस पॉइंट से जो रेंज मैंने आपको बताई उस रेंज से पहले भी यहाँ से गिरावट आ चुकी है। अगेन यहाँ से गिरावट हमने देखी और अगेन यहाँ से भी गिर रहा है। और एक बात मैं बता देता हूँ, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट था, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट था, तो इस ट्रेड लाइन को फॉलो करते हुए ये अगेन यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब ये इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे सपोर्ट ले लेगा तो यहाँ पर बनेगा एक descendant type triangle, descendant type triangle बनेगा और फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके जब इस रेंज को ये ब्रेक करता है तो यहाँ से आप बुलिश रह सकते हो। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो बिल्कुल आईओसी में ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया इसके ऊपर आपको फोकस रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है। और वही अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है तो वन हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीज़ यानी एक सौ चौदह रुपये तक ये जा सकता है। एक सौ चौदह रुपये का लेवल भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एक सौ चौदह रुपये के लेवल से ऑलरेडी ये टू टाइम्स बड़े रिजेक्शंस ले चुका है, तो इसीलिए एक सौ चौदह रुपये का लेवल हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर होने वाला है। तो अब बारी आती है एक ऐसे शेयर की जो dividend दे रहा है, मिल्कवुड लिमिटेड की हम बात कर रहे हैं। छः सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे का यहाँ पे शेयर है, चार रुपये चालीस पैसे की गिरावट है, two point five rupees पर इक्विटी शेयर का dividend मिलेगा। उनतीस नवंबर से पहले बाय करोगे तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, वरना उनतीस तारीख के बाद बाय करते हो तो आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलने वाला। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस भी करना।